हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब और क्या हाल समाचार हैं आपके। देखिए, कल वीडियो हमने एक बनाई थी जिसमें हमने कहा था जो वीडियो से आपने सीखा सही जवाब देंगे उन्हें मेरी बुक मिलने वाली है। कौन विनर रहे हैं, क्या सही जवाब है, उसको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, तो ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये एकदम समरी होगी उस पूरे वीडियो की। और अगर वो वीडियो नहीं देखी है तो अभी का भी देख लीजिएगा। एक बहुत ही गुड न्यूज़ आप सबके लिए, आप सब सीखना चाहते हो बट फंड की कमी के कारण सीख नहीं पाते। वहां पर अगर आप हमारे लिंक से जीरोधा, अपस्टॉक या एंजल कहीं भी अकाउंट ओपन करते हो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो आपको स्पेशल Telegram में भी ऐड करेंगे, स्टॉक के लेवल भी मिलेंगे और आपको स्ट्रैटेजी भी मिलेगी जिससे आप ट्रेड करके कमा सकते हो। तो ये एक बहुत यूनिक ऑफर है हमारे भाइयों के लिए, हमारे परिवार के लिए, क्योंकि आपको क्या चाहिए, एक सपोर्ट जो सही तरीके से गाइड कर सके, वो मिलेगा हमारे साथ। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, अकाउंट ओपन करने के बाद google form भरना बिल्कुल ना भूलें, तभी हम आपको वो सारी फैसिलिटी दे पाएंगे। देखिए, टाटा ग्रुप का एक ऐसा शेयर जो 10,700 से 5700 तक आ गया, परसेंटेज वाइज 46% गिरा, अभी 7500 के पास चल रहा है, मतलब हाई से गिरा 46%, लो से बढ़ा 31%। जब ये शेयर गिरा तब हमारे रिटेल भाई बहुत परेशान थे कि क्यों गिर रहा है, और जब बढ़ रहा है तो अगेन परेशान कि अब क्या करें। जबकि जब गिर रहा था तब भी मैंने डिटेल वीडियो बनाई थी, अगर किसी ने देखी हो, और वहां पर क्लियर कट हमने बताया था ये 100% मौका है, धोखा नहीं है, और आपके सामने है कि वहां से कितनी अच्छी तरह रिकवरी हुई है। बट ये तो ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। क्यों? क्योंकि शेयर तो 10,000 का है और सिर्फ 10,000 का नहीं है, कहानी उससे भी बहुत आगे की है। तो अब सवाल ये है कि जब कहानी उससे भी आगे की है, ये 7,500 का प्राइस भी कुछ नहीं है, तब तो भैया ध्यान से लास्ट तक देखिए और क्या-क्या बताते हैं उसको सुनिए, और जो सही जवाब देंगे कि आखिर इस वीडियो में मैंने क्या ऐसा बोला, क्या सीखा, तो उन्हें मिलेगी हमारी बुक फ्री, सही कमेंट करने वाले को। और ध्यान रखिए, अगर आप ऑर्डर करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, हिंदी इंग्लिश दोनों आप ऑर्डर कर सकते हैं। तो क्या आप गेस कर पाए हैं मैं किसकी बात कर रहा हूं? कमेंट में बता दीजिए, देखते हैं आप कितने एक्सपर्ट हैं। नाम है tata elxsi, mid cap IT company है, मिड कैप है, तभी बोला था जर्नी बहुत लंबी है, क्योंकि आज नहीं तो कल लार्ज कैप बनेगी। 28 मार्च 2023 से 26 मई 2023 तक अप्रॉक्स 23% का रिटर्न, राइट। जिन्होंने हाई में बाई किया हुआ है वो एवरेज के बारे में पूछ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सब जवाब देंगे। तो हम वीडियो में बात करेंगे बिजनेस को, फाइनेंशियल को और वैल्यूएशन को। जो नए लोग हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन हिट कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, बहुत मोटिवेशन मिलती है, बहुत मेहनत लगता है कंटेंट को बनाने में। अगर आप चाहते हैं डेली स्टॉक लेवल मिले, एक्सपायरी के दिन ऑप्शन का कुछ मजेदार मिले, हर संडे को लर्निंग स्ट्रेटजी की वीडियो मिले, तो यूट्यूब मेंबरशिप आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप एक सीरियस ट्रेडर हैं तो, जहां आपको स्क्रीन पर प्रूफ दिख रहा है कि कैसे कई सारे स्टॉक में पैसा बना, ऑप्शन के दिन बैंक निफ्टी में ट्रेड दिया, संडे को स्ट्रेटजी की वीडियो दी, तो ये ऐसी अनगिनत चीजें मिलने वाली है। तो मौका जाने ना दें और अभी का भी ज्वाइन करें। और अगर आप एक नॉर्मल ट्रेडर हैं तो Telegram में भी हम लेवल देते हैं, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। तो कोई ये ना कहे कि हम Telegram में फ्री ट्रेड नहीं देते, वो मेरी कमिटमेंट है, मैं हमेशा दूंगा। बट अगर आप सीरियस ट्रेडर हैं तो आप यहां ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं tata elxsi के बिजनेस से। 1989 में कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी। दुनिया की लीडिंग प्रोवाइडर है डिजाइन टेक्नोलॉजी सर्विस की। मल्टीपल इंडस्ट्री में कंपनी की सर्विस यूज होती है, जैसे automotive, broadcast, communication, health care. इन सभी इंडस्ट्री में tata elxsi अपना सर्विस प्रोवाइड करती हैं। सर्विसेज जैसे IT infrastructure, designing, cloud service, virtual assistance, artificial intelligence जैसी सर्विस कौन देती है? tata elxsi। तो आप देख सकते हैं ये सारी वैसी सर्विस है जिनकी फ्यूचर में डिमांड बढ़ने वाली है, यानी सिर्फ आज की कहानी नहीं है। और जहां फ्यूचर है वहां पैसा है। तो ये तो बस ओवरव्यू था इनके बिजनेस के बारे में। अब हम इनके बिजनेस सेगमेंट को थोड़ा अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं, तो ताकि आपको ये पता चल सके कि कंपनी का कितना रेवेन्यू किस सेगमेंट से आ रहा है और जिस सेगमेंट से ज्यादा रेवेन्यू आ रहा है वो सेगमेंट फ्यूचर ग्रोथ के लिए सही है या नहीं, राइट? ऐसे ही तो देखना होता है, क्योंकि टेक्नोलॉजी जितनी तेजी से आपको अपडेट कर रही है उसी तेजी से IT company का मार्केट कंपटीशन भी बढ़ रहा है। तो तीन सेगमेंट में काम करते हैं। पहला है ईपीडी, आईडीवी और एसआईएस। ये टेक्निकल टर्म सुन के परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में समझाने वाला हूं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं ईपीडी से, यानी एम्बेडेड प्रोडक्ट डिजाइन। तो जैसा कि नाम में है एम्बेडेड, इसका मतलब होता है चीजों को ऐप्स में जोड़ना। उसी तरीके से एम्बेडेड प्रोडक्ट डिजाइन में ऐसी सर्विस आती है जो किसी भी आइडिया को एक प्रोडक्ट का रूप देती है, बस इतना ही, इसके अलावा कुछ नहीं। इसमें कई सर्विसेज आती है। अगर ये देखें तो system architecture, hardware design, software design, mechanical design, prototyping, validation, regulatory certification, pilot production, ये सारी सर्विसेज एम्बेडेड प्रोडक्ट डिजाइन में आती है। अगर थोड़ा टेक्निकल हो रहा है तो मुझे पता है, चिंता मत कीजिए, एक छोटा सा एग्जांपल देके बताता हूं ताकि आप समझ पाएं। किसी ने सोचा था कि मोबाइल ऐप्स पे शादी हो सकती है, ये बस आइडिया ही नहीं था, इसको साइट पे, मोबाइल पे लाकर प्रोडक्ट का रूप दिया गया 20 साल पहले। किसी ने सोचा होगा कि आप घर बैठे दुनिया भर का सामान ऑर्डर कर सकते हैं, फूड से लेकर टैक्सी तक, राइट है ना? सब कुछ आप घर बैठे कर सकते हैं। तो ये सब पहले एक आइडिया था, फिर प्रोडक्ट बना। ऐसी कई कंपनी है, इन कंपनियों का नाम आप मुझे कमेंट में बताएं, इंतजार रहेगा। तो जैसा कि आपने देखा कि ये थ्योरी टेक्निकल बेस काम करती है, राइट? तो जाहिर है कि इसमें एक्सपर्ट की और महंगे टूल्स की जरूरत पड़ती है। सिंपल कॉन्सेप्ट है। तो यहीं पर रोल आता है tata elxsi का। हर कंपनी अपने बिजनेस तो जानती है, मगर जो टेक्निकल सपोर्ट होता है उसके लिए उन्हें IT experts की नीड पड़ती है। तो उम्मीद है आपको ईपीडी यानी एम्बेडेड प्रोडक्ट डिजाइन समझ आ गया होगा। अब बात करते हैं दूसरे सेगमेंट की, आईडीवी यानी इंडस्ट्रियल डिजाइन एंड विजुअलाइजेशन। इसे समझना और भी आसान है। इस सेगमेंट में ऐसी सर्विस होती है जो डिजाइन और विजुअलाइजेशन टेक्नोलॉजी में सपोर्ट करती है। जैसे आप जो भी डिस्प्ले देखते हैं उसमें एक डिजाइन होता है, और हर ऐप का डिज़ाइन वेबसाइट का अपना डिज़ाइन होता है। चीज़ों को पब्लिक के सामने प्रेजेंट करने का अलग अलग तरीका होता है। Transportation, print, digital media, education, health care में काफ़ी यूज़ होता है। तो ये एक पूरा प्रोसेस है। अच्छे से रिसर्च कर, कस्टमर बेस को समझकर कैसे प्रोडक्ट का डिज़ाइन या ग्राफिक बनाएंगे, कस्टमर कितनी आसानी से यूज़ कर पाएंगे, इतना आसान तरीके से प्रोडक्ट का इंटरफेस बनाने का, राइट। तो ये सारी बातें, ये सारी सर्विसेज इंडस्ट्रियल डिज़ाइन विजुअलाइजेशन में आता है और इतनी सी चीज़ अगेन tata elxsi में आती है। अब हम आते हैं तीसरे सेगमेंट में, system integration and support, S I S, right. तो सबसे पहले था ईपीडी, आइडिया को प्रोडक्ट का रूप दिया गया। फिर था आईडीवी, जिसमें प्रोडक्ट के लिए अच्छा ग्राफिक इंटरफेस बनाया गया, और जब प्रोडक्ट बन गया तो कैसे दिखाया जाए ये डिसाइड होगा। तो इन तीनों को मिलाना पड़ेगा ना, यहीं पर रोल आता है सिस्टम इंटीग्रेशन एंड सपोर्ट का। ये एक प्रोसेस है जहां मल्टीपल टेक्नोलॉजी सर्विस को इंटीग्रेट किया जाता है ताकि एक साथ काम किया जा सके। तो इसको एक लाइव एग्जांपल से समझाता हूं कि मान लीजिए आप जोमेटो से फूड ऑर्डर किए, अब आपके ऑर्डर करने और आप तक ऑर्डर पहुंचने के बीच में कितनी टेक्नोलॉजी सर्विस इंटीग्रेटेड है, क्या आपको पता है? जिस ऐप पे आप फूड ऑर्डर किए हैं वहां फूड का एक वर्चुअल डिस्प्ले होता है, फिर जो सेलर है उसके पास भी एक ऐप होता है जिसपे वो अपना food stock update, delivery update करता है। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो एक पेमेंट गेटवे भी बीच में रहता है, और न जाने कितनी सर्विस और टेक्नोलॉजी जो हमें दिखती नहीं है मगर बैकग्राउंड में चलती रहती है। यही है इंटीग्रेशन, यही काम होता है सिस्टम इंटीग्रेशन और सपोर्ट सिस्टम में। तो उम्मीद है कि आप tata elxsi के तीनों सेगमेंट को समझ गए होंगे कि किस तरीके से बहुत मेहनत और बहुत सोच का काम करती है। तो देखते हैं अब किस सेगमेंट से कितना रेवेन्यू आता है। तो ईपीवी से रेवेन्यू 87.6% क्योंकि ये मेन काम है, आईडीवी से है 9.7% और एसआईएस से है 2.7%। अगर इंडस्ट्री वाइज रेवेन्यू देखें तो ट्रांसपोर्टेशन और ऑटोमोटिव में इनका 43.6 है, मीडिया कम्युनिकेशन में 42.4 है और health care and medical device में 14% का रेवेन्यू बटा हुआ है। कंपनी के लोकेशन वाइज रेवेन्यू पे आते हैं तो यूएस से 36%, यूरोप से 36.5%, इंडिया से 13% और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड से 14.5% आता है। अब यहाँ पे यूएस और यूरोप को थोड़ा सा याद रखिएगा क्योंकि दोनों मिलाकर 70% हो चुके हैं। इसके पहले tata elxsi का मैक्सिमम रेवेन्यू यूएस से आता था, मगर रिसेशन के माहौल में सभी IT company के बिजनेस में चेंज आया है। अब तक हम लोग tata elxsi के बिजनेस सेगमेंट और रेवेन्यू को समझ चुके हैं। अब देखते हैं फाइनेंशियल को, और अमेरिका और यूरोप की बात भी करेंगे लास्ट में ध्यान से। स्टार्ट करते हैं एनुअल परफॉर्मेंस से। मार्च 2022 में कंपनी का सेल था 2471 करोड़, मार्च 2023 में 3145 करोड़, परसेंटेज वाइज 27.27% बढ़ा है सेल्स। मार्च 2021 से मार्च 2022 में 35.32% बढ़ा था एलेक्सी का। मार्च 2022 में ऑपरेटिंग प्रॉफिट था सात सौ सड़सठ करोड़, मार्च 2023 में नौ सौ इकसठ करोड़, परसेंटेज वाइज 25.29% बढ़ा है ऑपरेटिंग प्रॉफिट। मार्च 2021 से मार्च 2022 में 46.37 का ग्रोथ हुआ था ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। अब देखते हैं नेट प्रॉफिट।
मार्च 2022 में नेट प्रॉफिट था 550 करोड़ और मार्च 2023 में 755 करोड़। परसेंटेज वाइज लगभग 37.27% बढ़ा है नेट प्रॉफिट, मतलब 2021 से मार्च 2022 में 49.45% का ग्रोथ। तो आपने नोटिस किया 2021 से 2022 के मुकाबले और 2022 से 2023 के मुकाबले में sales, operating profit, net profit का ग्रोथ कम है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि पूरे IT industry की हालत खराब, रिसेशन के डर से सभी कंपनियां प्रोजेक्ट रोके हुए हैं और असर इनके फाइनेंशियल पर। Year over year quarterly growth देखते हैं तो सेल ग्रोथ हुआ है 22.9%, प्रॉफिट ग्रोथ हुआ है 25.9%, एनुअल क्वार्टरली बेस पर सब सही दिख रहा है। इसलिए कुछ इंपॉर्टेंट रेशियो को देखते हैं। आरओई है 41%, 5 ईयर का एवरेज आरओई है 34.7%, आरओसी है 47.6%, 5 ईयर का एवरेज आरओसी है 44.7%, मतलब दोनों रिटर्न रेशियो अपने एवरेज से अच्छा है। डेट टू इक्विटी रेशियो है 0.09, लास्ट ईयर डेट टू इक्विटी था 0.11, मतलब कंपनी पे ऑलरेडी कर्ज कम है फिर भी कर्ज कम कर रही है। तो यहां तक हम लोग कंपनी के business segment, revenue, annual, quarter performance की रेशियो देख चुके हैं। अब टाइम है वैल्यूएशन का, जिससे हमें पता चलेगा कि भैया क्या कहानी बनती है। तो कंपनी का पी है 61.6, इंडस्ट्री का पी है 33.6, मतलब बहुत ऊपर है, राइट। यानी जब सत्तावन सौ पे आया था तो क्यों मैंने वीडियो बनाई थी, क्यों मैंने कहा था मौका है, आपको समझ में आ रहा होगा। तो tata elxsi का पिछले 10 साल का एवरेज पी है 29.70, हाईएस्ट पी है 107, मतलब पिछले 10 साल में tata elxsi 107 के पीई पे ट्रेड कर चुका है और अभी 61.6 के पीई पे चल रहा है और इसका एवरेज पी है 29.7। इसका मतलब है tata elxsi जब भी गिरकर 30 के पास आता है तो बाई किया जा सकता है। वो तो एक गोल्डन है ही, वो तो एक गोल्डन है, बट उसके अलावा भी बताऊंगा, चिंता ना करें। पीईजी रेशियो की बात करते हैं तो PEG ratio 2.40, again over priced. मतलब अगर हम लोग सारे पॉइंट को समरी करें तो कंपनी का बिजनेस अच्छा चल रहा है, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस अच्छा है, डेट भी कम है, बस वैल्यूएशन आज के डेट में अगर 7500 पे आते हैं तो कहीं ना कहीं उस सत्तावन सौ से 7500 आने में जो वैल्यूएशन सत्तावन सौ के पास थे वो बढ़ चुके हैं, ये बहुत ध्यान रखिएगा, राइट। तो एक बहुत अच्छी कंपनी है, बेहतरीन काम कर रही है। यूएस यूरोप की जो कहानी जो मैंने कही थी वहां से रेवेन्यू आ रहा, वो एक हिट है जिसके कारण सत्तावन सौ से भी जो इनको पचहत्तर सौ जाने में वक्त लगा वो बहुत लंबा वक्त लगा, ठीक है। यहां पर एक और चीज बता दूं कि tata elxsi ने Indian Institute of Technology Guwahati के साथ पार्टनरशिप किया है इलेक्ट्रिक मोबिलिटी सॉल्यूशन डेवलप करने के लिए। ये एक बहुत हिट पॉइंट है जिसकी और अपडेट आएगी तो मैं वहां पे दूंगा। तो यहां पर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है कि एक अच्छी कंपनी जो अगर आप उस नीचे के भाव से लेकर बैठे हैं, एसआईपी मोड में लेकर बैठे हैं, बहुत सही है। 5 से 10 साल का विजन बहुत सही है, कहीं से कोई डाउट नहीं है, क्यों-, क्योंकि कंपनी खुद फ्यूचरिस्टिक है और क्यों फु-, खुद फ्यूचरिस्टिक तरीके से काम कर रही है। ध्यान से सुनिएगा, बहुत फ्यूचरिस्टिक तरीके से काम कर रही है। तो वहां पर मेरा नजरिया है कि आज के डेट में हम जाते हैं तो एक मजेदार चीज हुई है जो आपको पता है कि Telegram पर मैंने आप लोगों के साथ tata elxsi का ट्रेड शेयर किया था बहत्तर सौ तीस के ऊपर लेने का। उसमें आप ऑलरेडी देख सकते हो कि बहत्तर सौ तीस के ऊपर लेने को बोला तो छिहत्तर सौ पचास तक आ गया। तो अगर Telegram से नहीं जुड़े हैं तो सबसे पहले जुड़ जाइए, वहां पर time to time as per my commitment मैं वहां पर ट्रेड देता हूं, सिंपल। तो एक तो सबसे मज़ेदार चीज़ है कि हम ऑलरेडी आपको ट्रेन में बैठा चुके हैं बहत्तर सौ से। वहां पर टेक्निकली अगर हम देखें तो छिहत्तर सौ के ऊपर निकलता है तो हम इसमें और भी तेजी देख सकते हैं, यानी अगर ये छिहत्तर सौ बीस के ऊपर में बंद होता है तो हम इसमें और भी तेजी देख सकते हैं। तो इसको हम बोलते हैं स्टेप बाय स्टेप ब्रेकआउट। तो चूंकि ऑलरेडी मैंने नीचे के भाव से लेने को कहा हुआ था तो वो एक पॉइंट सही है। यहां पर टेक्निकली ब्रेकआउट हुआ है वो पॉइंट मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, वो पॉइंट सही है। तो इस नजरिए से ये पूरी कहानी है जहां पर प्लीज कर्ज लेकर पैसे ना लगाएं, सारा पैसा tata elxsi में ना लगाएं। एक पोर्टफोलियो बनता है जिसमें पंद्रह बीस शेयर डालिए और वहां पर प्लीज एक जो सबसे इंपॉर्टेंट लर्निंग मैं आज की वीडियो में बोलूंगा, वो लर्निंग जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, जो डेटा कहता है उसके अनुसार मैं बताऊं कि जब ये दस हजार के पास गया था तो tata elxsi में बम्पर पैसा लोगों ने लगाया था, क्योंकि वो स्टॉक लगातार भाग रहा था। लोगों को लगा अरे यही चीज है, मतलब ध्यान से समझना, लगातार भाग रहा है तो लोगों को लगता है सिर्फ यही है जिसको हम लेकर करोड़पति बन सकते हैं। और वहीं पर जब ये स्टॉक गिरा और एक साइडवेज जोन में हो गया तो सबको लगा नहीं ये बेकार है, डेड है, मेरे को अब लेना ही नहीं है क्योंकि चल ही नहीं रहा है, क्योंकि लोग रोज लेते हैं, रोज उसको देखते हैं। ऐसा नहीं होता है। एक अच्छा शेयर अगर गिरता है, साइडवेज है, तो वो एक मौका है। आईटीसी एक बेस्ट एग्जाम्पल, पैसे डबल कर दिए। तो ये कई सारी चीजें हैं जो हर वीडियो में हम एक नई लर्निंग देने की कोशिश करते हैं, जिनको हम एक साथ मिलाते हैं तब बनता है पैसा। तो I hope tata elxsi की लर्निंग पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए और प्यार दीजिए। Thank you so much. आप लोगों की हमेशा डिमांड आती थी सर हम सीखना चाहते हैं बट हमारे पास पैसे नहीं है, तो आपका भाई अब आपके लिए लॉन्च कर चुका है फिनोविंग्स डॉट कॉम, जहां पर फिनोविंग्स एकेडमी के अंदर जब आप जाते हो तो वहां पर आपको अनगिनत चीजें सीखने को मिलती है, चाहे वो टेक्निकल एनालिसिस हो, फंडामेंटल एनालिसिस हो, म्यूचुअल फंड हो, इंश्योरेंस हो, पर्सनल फाइनेंस हो, सब कुछ मिलेगा। तो आप हमारी वेबसाइट पर जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपके सामने सब कुछ दिख रहा है। तो जब जब आप इस पे क्लिक करेंगे अंदर में आप एग्जाम दे सकते हैं, क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बहुत ही यूनिक चीज करने की कोशिश की है और प्लीज इसको शेयर जरूर कीजिएगा जिससे सब सीख सके। अब टाइम है हमारे विनर को अनाउंस करने का, जिनका नाम है महेश राणा जी। आईटीसी की वीडियो में इन्होंने कहा कि आईटीसी की वीडियो से हमने ये सीखा कि सबसे बड़ी ऑर्गेनाइज सिगरेट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जो कि पांच सेगमेंट में काम करती है। FMCG, hotel, paper board, paper packaging, agri का बिजनेस है। लीगल सिगरेट का 80% मार्केट शेयर है। इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट एग्री बिजनेस करने वाली कंपनी है, जिसका कोई अकेला मालिक नहीं है, जिसके कई सारे प्रमोटर हैं और ये ब्रांड वैल्यू के चलते एक मॉट के रूप में काम करते हैं, जिसका मैनेजमेंट, ऑपरेशन, प्रोडक्शन फैक्ट्री बहुत अच्छा है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन ये अपना करने वाले हैं डीमर्जर, जहां पर इनके बैलेंस शीट पर इंपैक्ट आने वाला है। डीमर्जर पे फोकस रखना है और अपने स्टॉक को फ्री करना है। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी, हर चीज को डिटेल में लिखा है और भी बहुत कुछ है। तो दोस्त दिल से thank you, मुझे बहुत खुशी हुई महेश राणा जी। अब इस बुक को आपको मिलेगा, तो Info at the rate Finowings dot com पर मेल कीजिए, जिससे हम आपका एड्रेस और फ़ोन नंबर ले सकें। प्लीज़ फ़ोन नंबर और एड्रेस दोनों ही भेज दीजिएगा तो हम आपको ये बुक कुरियर कर सकें। और दूसरे लोग लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ऑर्डर कर सकते हैं।